Hello friends, welcome to Beena's kitchen. आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी सी मिठाई की रेसिपी। ये मिठाई बहुत ही झटपट से बन जाती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए रेसिपी को शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने एक गिलास दूध ले लिया है। दूध को गर्म कर लेते हैं और तब तक हम कुछ और भी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने एक छोटा चम्मच कॉर्नफ्लोर ले लिया है और इसमें हम दो चम्मच डाल लेते हैं मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर डालने से जो हमारी मिठाई का टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। इसमें हमने थोड़ा दूध डाल दिया है और इसे मिक्स कर लेते हैं। दूध या पानी किसी का भी आप यूज़ कर सकते हैं। और अच्छी तरह से इसे मिलाएंगे जब तक कि इसमें कोई भी गुठलियाँ ना रहें, तब तक हम इसे मिक्स कर लेते हैं। तो ये देख सकते हैं इसमें कोई भी गुठली नहीं है, हमने अच्छी तरह से इसे मिला लिया है। और ये दूध जो आप देख सकते हैं ये भी गर्म हो चुका है। तो बीच-बीच में आप इसे इस तरह से चलाते भी रहें और जो साइड में मलाई आ जाती है उसे भी हम दूध में मिक्स करते जाते हैं और इसे लगातार चलाते भी रहें क्योंकि ये तले से भी लग सकता है। तो फ्लेम को अभी हम लो पे कर देंगे और जो हमने मिश्रण बना के रखा था उसे हम एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं क्योंकि ये मिश्रण जो है वो कटोरी में नीचे चिपक जाता है, लग जाता है। और अब हम इस मिश्रण को दूध में डालते जाएंगे और ये दूध को लगातार चलाते जाते हैं और इसे इसी तरह से हमें पका लेना है। तो इसे चलाते हुए हम इसे पकाते जाएंगे। ये जो मिठाई है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार होती है। तो आप जब चाहे इसे बना के खा सकते हैं। तो जब कोई मीठा खाने का मन हो तो इसे बना लें। और अब हम इसमें चीनी डाल लेते हैं। तीन से चार बड़े चम्मच हमने इसमें चीनी डाला हुआ है और चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो अब फिर से इसे हम लगातार चलाते हुए पका लेते हैं। इसे हम तब तक पका लेंगे जब तक कि ये हल्का सा गाढ़ा ना होने लगे। तो फ्लेवर के लिए अब हम इसमें डाल लेते हैं इलायची का पाउडर। तो कुटी हुई इलायची हमने इसमें डाल लिया है। आप चाहें तो इसमें केसर का यूज़ कर सकते हैं। तो जब भी आपके घर में गेस्ट आ रहे हों तो आप इस रबड़ी को पहले से बना करके तैयार करें और बाद में आप सारी तैयारी कर सकते हैं। तो झटपट से ये तैयार हो जाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ ये अच्छी तरह से बॉईल हो रहा है और ये धीरे-धीरे गाढ़ा भी होने लगा है। ये देखिए, ये पहले के कंपेयर में ये हल्का सा गाढ़ा हो गया है और जब ये ठंडा होता है तो थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाएगा। ये देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी जो है वो काफ़ी अच्छी है और बहुत ज़्यादा हमें गाढ़ा नहीं करना है इसे। ये देखिए, तो ये हमारी जो रबड़ी है वो बन करके तैयार हो चुकी है। तो अब हम गैस को बंद करेंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं।
जब तक कि हमारी रबड़ी ठंडी हो रही है, तब तक हम कुछ और तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने एक चम्मच चीनी लिया है और कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं तो इसे हम मिक्सर में पीस करके इसका पाउडर बना लेते हैं। ड्राई फ्रूट्स अपने पसंद का आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं ये पाउडर तैयार हो चुका है। और दूसरी कटोरी में हमने वन फोर्थ कप मलाई ले लिया है। ये घर की बनी हुई मलाई है। दूध जब हम बॉईल करते हैं तो उसमें जो मलाई आ जाती है, ये वही मलाई है। तो इसे भी हमने ले लिया है और इसमें अब हम इस पाउडर को डाल लेते हैं। तो ये चीनी और ड्राई फ्रूट्स का पाउडर हमने इसमें डाल लिया है और इन सबको हम मिक्स कर लेते हैं। ड्राई फ्रूट्स में आप काजू, बादाम, पिस्ता का यूज़ कर सकते हैं। तो आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप उसका यूज़ कर लें। अच्छी तरह से हमने इसे मिक्स कर लिया है और ये थोड़ा मावा की जैसा दिखने लगा है और ये टेस्टी भी बहुत ज़्यादा होता है। तो ये देखिए हमारा ये मिश्रण तैयार हो चुका है। तो यहाँ एक प्लेट में हमने बनाई हुई रबड़ी को डाल लेते हैं। थोड़ा रबड़ी हमने अभी डाला है और अब हम इसमें डाल लेंगे ब्रेड स्लाइस। तो एक ब्रेड हमने डाल लिया है और ये जो मलाई का मिश्रण हमने बनाया था उसे भी हम इसमें लगा लेते हैं। ये इस तरह से लगा लेते हैं, इसमें अच्छी तरह से स्प्रेड कर लेंगे। और अब दूसरा ब्रेड स्लाइस लेंगे और इसमें हम रख लेते हैं इस पे और फिर से मलाई लगा लेंगे। अच्छी तरह से इसे स्प्रेड कर लेते हैं। और अब एक फिर से हम ब्रेड स्लाइस ले लेते हैं और इसमें हम रख देते हैं। तो हमने यहाँ पे तीन ब्रेड स्लाइस का यूज़ किया हुआ है और जो हमने रबड़ी रखी थी उसे भी हम इसमें डाल लेंगे। ये देखिए इस तरह से। और बहुत ज़्यादा हमने रबड़ी को गाढ़ा नहीं बनाया है ताकि ये जो रबड़ी है वो ब्रेड के अंदर अच्छी तरह से सोख हो जाए और हमारा ब्रेड जो है बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगे। तो अब हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल लेते हैं। तो कटा हुआ बादाम, पिस्ता डाल लिया है हमने और इसे थोड़ा अट्रैक्टिव लुक देने के लिए हमने इसमें कुछ टूटी फूटी भी डाल लिए हैं। तो ये देखिए, देखने में लग रहा है ना बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार, खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है ये। तो अब हम इसे काट करके देख लेते हैं। तो ये देखिए कितना सॉफ्ट लग रहा है। और जब आप इसे रखेंगे 10-15 मिनट के लिए तो ये बहुत ही अच्छी तरह से दूध को अच्छी तरह से एब्जॉर्ब कर लेता है और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। ये देखिए, ये देख सकते हैं आप, ये कितना मज़ेदार दिख रहा है। ये देखिए, और अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये आज की रेसिपी? रेसिपी अच्छी लगी ना? रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर लें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन ज़रूर दबाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे किसी नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye.